असलाम अरेकुम अच्छा पर टॉपिक का नाम है इवोलुशन आज हम इंट्रोड़क्शन पढ़ेंगे इन्शालला इसका पूरा का पूरा चैप्टर अप्लोड हो जाएगा इवोलुशन बहुत असान और सिंपल सा चैप्टर और टॉपिक सा देखते हैं इवोलुशन होता मतलब जो प्री अग्जिस्वी फॉर्म है उससे डिवेलप होना न्यू पापुलिशन का ये न्यू स्पेशिकर दियार कॉल इवोलुशन है हमारी बुक क्या कहती है एफसी कि जब आपने पेपर में लिखने तो ये डैफिनिशन लिखनी है हमारी बुक कहती है दा प्रॉस लिखने जो आज कर Cumodern 2 जो आज कर हम देखते हैं जो वास्डवरसी बन चुकी है मतलब कि कि जो बी दू collaborate का बना जो बयखने को कैसे बना कहते है अर्लियस भॉर्म के लिखने होना इस को आपर क्या पर आपन अतते हैं सब्सक्राइब करते हैं अच्छा जो इवोलूशन के जितने भी मेरे बचे बालो जिसे याद रखेगा जो इवोलूशन है यह इंट्रेक्शन बिट्वीन पापॉलेशन ऑफ और्गनिजम एंड इंवार्मेंट के उपर बेस करता है मतलब के पापॉलेशन जो जितने भी जि इंट्रेक्शन जो होता है उसके उपर बुन्यादी लाहाओ से जो के नई स्पेशिस बनती है जो के इवोलूशन होती है अब मेरे बचाह यार रखना के इवोलूशन के बार में जब भी नाम आता तो डार्विन फोर एं तमाम में आजए दार्विन डार्विन डार्विन पदा नहीं है की बंदा की है, कर की गया, एक निया सब्जेक्ट देया गया, चलें देखने डार्विन काउन था, डार्विन पहला फर्स पर्स पर्सन था बैजान, जिसने आर्ग्यू कहाता है, एविडन्स के साथ दिया था, कि जितने भी स्पेशिज हैं, वर नौट और शकल में है, इसका मतलब ये इवोल्व हुई है, मैं एविडन्स के बाप बताऊँगा, क्याता क्याता, फर्स पर्स पर्सन हो आर्ग्यूड, आर्ग्यूड फ्रॉम एविडन्स जाट स्पेशिज वर नौट स्पेशिली क्रेटि इन प्रेजेंट फॉर्म, रधर दे है इवोल्व फ्रॉम एनसेस्टर स्पेशिज जो कि इवोल्ड हुए कहा से बड़ा इनसेस्टर स्पेशिज है, इस बंदे ने कहाता है एनसेस्टर स्पेशिज से इवोलूशन होती है, ये चेंज होते है, इन्वार्मेंट इनको डिफर्न मिलता है, और इने से एक निया स्प रेडिर जाता है वो डार्विन को जाता है क्योंकि इसने mechanism for evolution जो natural selection सबसे मारे जाने वाला concept था वो डार्विन ने पेश किया हुआ है हमारे ना पूरे दुनिया के अंदर दो concept exist करते हैं आज भी एक का नाम है theory of special creation और एक नाम theory of natural selection दो concept है जो creation वाली theory ना ये creationist मानते हैं जो कि creationist believe करते हैं इंदर theory of special creation जासे के का नाम है गूरे पे दो येwi उँवोलूशनिस लेक्षन है जैसे कि अरिस्टोर्टल हो गया, डार्विन वगरा हो गया, यह evolutionist है, creationist क्या कहते है, यह theory क्या कहती है, यह आपके सामने क्या रखती है, बड़ा गोर से सुनेगा, बड़ा important part बताऊँगा, इसी से पूरा chapter मेरा start होगा, गोर से सुनना बड़ा, कहता है, all living things came into existence in their present forms, especially and specially created by nature, कहता है, जितने भी दुनिया में जानदा है living organism, जो existence करते हैं, जो nature ने बनाया है, उसमें कोई chain नहीं आता, जैसे बनाया है, वैसे कि वैसा मजूद है, मतलब कि आप कहते हैं, बड़ा मैं नहीं मानता है, वैसे आम मानना चाहते हैं, मालो, मुझे नहीं पता, आप, आग कोई change, evolution का concept नहीं है, वो present existence के लाहाँ से वो मुझूद है, और ये believe करते है, divine creation, divine force कहते हैं, divine creation, divine का मतलब खुदाई, जो खुदा की force है, जो खुदाई force है, जो खुदाई power है, ये उसके बलीव करते हैं, जैसे थे, वैसे के वैसे हैं, ये क्या कहते है, organism might evolve through time, ये जितने जानदार है, वो evolve होते हैं वकित के साहथ, one type of organism gives rise to another, एक जानदार ये, जैसे है, वो दूसरे जानदार को बनाते है, हो कहांसे बनती है,等等, जो कहांसे बनती है, और एशन वन किस को कहरा है, किस को कहा होब कहांसे नए insideعة, कहांसे बनती है, कहते है ich seven one कोडती, उस fingsch as one क 어떻게 rightone the day of Aristotle Aristotle सबसे पुराना एक सैंटिस सा सबसे पहला यह पुराना सैटिस कह से थे जिसको अरसू का भी नान दिया जाता था उस जवाने के जो पीशिजज़ को एशन कहा जाता और आज का जो जो जुआना है उसको हम कह से दर डिसेंडेंट है वो एक आज के जो मौडरन किसम की स् वाले कौन ते बिटा है इवोलूशन इससे और यह इवोलूशन क्या कहते थे कि जानदार इवोल्व होते हैं वकत के साथ साथ सैंटिस का नाम देखिएगा इवोलूशन जो चैप्टर केंद है डिफरंट जो इनने रोल अदा किया है एक है लिनियस जिसने बाइनॉमियन पापुलेशन पापुलेशन के प्रिंसिपल को अपर लिखा था क्यूवियर एक ऐसा सैंटिस इसन जिसने हिस्टरी बाइप क्याटाट्रोफिजम लिखा जमीन की हिस्टरी के बारे में taka टlasवियर ने बताय तो प्लें प्लेंोजियर जो फोसेosed की स्टरडि के अदर है उती लील एकस्थिस दूण us da लिल एकस्तिस गूजरा इवोलूशन के इसने वयज पूछर किया थे प्रिटीतस की ंडर लीलि enos यह एकसफर की ता नाम गाता जोसेफ के लुछ नियूपकर पूरा इवो ने पहने किया जो हमारे अगये topic होंगे और इसने रोड किया था ऐसे भी जिसका नाम है original species जो कि सारा के सारा credit जाता है Darwin को evolution के लहाज से तो वो इसके लहाज से जाता है natural selection और original species के लहाज से तो आगे हम देखेंगे क्यों सेम था कैसे सेम था यह आगे बहुत detail में हमारा आने वाला है chapter और बहुत simple सा यह topic chapters होगा जिसका नाम क्या evolution तो हमने सबसे पहले introduction of evolution पढ़ा कल हमारा या आगे जो हमारा lecture होगा वो किसकी उपर होगा प्रो क्रियोट और यू क्रियोट की evolution तो ओ की बड़ा अलाह आफीस